वॉइस चैट होता है ना जैसे ग्रुप में, वैसे ट्विटर पे एक फीचर है जहां पर आप स्पेस कंडक्ट कर सकते हो। तो wwe ने रिसेंटली स्पेस कंडक्ट किया, मार्केटिंग सोशल मीडिया पता नहीं क्या था, जिसमें ट्रिपल एच भी थे, wwe का ऑफिशियल हैंडल भी था, cody rhodes भी थे, और भी you know personalities थी wwe की, सुपरस्टार्स तो ऐसे सच उतने नहीं थे। बट सबसे फनी पार्ट तब आई जब Cody Rhodes से एक बंदा बो, बोल रहा था कि किस तरीके से जब Cody Rhodes All Elite Wrestling में था तो you know जब उसने वहाँ से लीव किया तो फिर उसका भी मन नहीं किया और उसने भी वहां से लीव कर दिया। और जब ऑल एलीट wrestling का मेंशन हो रहा था तो ट्रिपल एच ने स्पेस लेफ्ट कर दिया।
Of the founding members of the Elite, and we built something that we're really proud of. And when you left,
लाइक like, वो मोमेंट था जैसे ही ऑल एलीट wrestling का नाम आया, Triple H was like I am out, I am out, मेरा इसमें कोई रोल नहीं है, मेरे मेरे को इसमें इन्वॉल्व मत कीजिए। So I was like that was good, that was good. तो यस, जो मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan। सबसे पहले Ronda Rousey से शुरू करते हैं क्योंकि कल एक ऐसी भयंकर अपडेट आई जिमी स्मिथ की तरफ से। जिमी स्मिथ जो कि फॉर्मर रॉ के कमेंटेटर रह चुके हैं, उन्होंने Ronda Rousey के बारे में काफ़ी चीज़ें बताई, लाइक वो चीज़ें जो कि ऑब्वियसली हम लोग अज्यूम करके चल रहे थे, turns out to be true. Jimmy Smith ने ये चीज़ें बताई कि Ronda Rousey अपने आप को भगवान के दर्जे पे देखती है और ऐसा मानती है कि जो भी अच्छी चीज़ें हो रही है, जो भी अगर कोई विक्ट्री हो रही है तो उसका क्रेडिट तो वो खुद लेगी, लेकिन जैसे ही कुछ गलत हो जाता है, कुछ हार हो जाती है, तो फिर उसमें बहाने डालने लगते हैं कि नहीं ये नहीं वो, नहीं ये नहीं वो। और उन्होंने ये भी बताया कि वो कभी भी उस बंदे को क्रेडिट नहीं देगी जो कि Ronda Rousey को हराएगी। और ये भी बताया कि Ronda Rousey ये कहती है कि मैंने एमएमए छोड़ दिया और wwe में गई इसीलिए क्योंकि मेरे को कंकशन प्रॉब्लम्स हो गई थी। इसका कोई भी सेंस नहीं बनाता। जिमी स्मिथ ने यह भी बताया कि किस तरीके से वो जो कैमरामैन होते हैं या बैक स्टेज का क्रू होता है, जितने भी लोग होते हैं पीछे, उन सबको Ronda Rousey एक बिच की तरह ट्रीट करते, मतलब लाइक बिच की तरह, मतलब वो वाले होते हैं ना, अबे चल तू गरीब निकल यहाँ से, अबे तू निकल यहाँ से, वो वाला ट्रीटमेंट Ronda Rousey देती थी उन बंदों को। और जित अगर कोई गलती हो जाती थी तो फिर वो उन्हीं पे ब्लेम डाल देती थी। अगर अपनी फाइट को हाइप करना है और क्राउड की तरफ से रिएक्शन नहीं आ रहा तो फिर उनकी गलती निकालती थी। और ये भी बताया कि किस तरीके से जब Ronda Rousey नॉकआउट हो गई यूएफसी के अंदर, तो वो लोग <laughs> जिस पर ये चढ़ रही थी, बैक स्टेज क्रू वगैरह सब बहुत खुश हुए थे, चीयर कर रहे थे कि ये let's go. And I was like I can relate to that. भाई Ronda Rousey की जो स्टेटमेंट थी ना लोगन पॉल के लिए, मेरे को वहीं से पता चल गया भाई ये कैरेक्टर बेकार है। लाइक यूएफसी में मैंने मैं मैं पहले ही बोल के चला था यूएफसी में चाहे कुछ भी हो, लेकिन लग ये टट्टी इंसान रही है और turns out to be true. Jimmy Smith ने जिस कन्विक्शन के साथ ये चीजें बोली है ना, मेरे को तो लग रहा है जिमी स्मिथ को भी ट्रीट किया है इस तरीके से। वो तो खैर वो बोलना नहीं चाह रहा होगा, बट जिमी स्मिथ ने भाई खोल के रख दिया Ronda Rousey को। मुझे नहीं लगता कि Ronda Rousey अब कभी भी दोबारा से स्टेटमेंट देने की हालत में बची है। बहुत फालतू की स्टेटमेंट पेल रही थी जब से निकली है wwe से। अब थोड़ा शांत रहेगी, अच्छा लगेगा, पागल सी। और अपने यूएफसी वाले फैन बेस को भी अपने साथ ले जाइए जो आ जाते हैं ना भाई Ronda Rousey तो ये, अबे चल निकल यहाँ से, अपनी रियल फाइट अपने घर पे ही देखो जाके। एनीवेज, भाई यार ये क्या कर रहे हैं wwe वाले। इटली के अंदर इनका लाइव इवेंट चल रहा था, उसमें पता है क्या ड्रीम मैच दिया इन्होंने? Damian Priest versus Jey Uso versus Gunther versus Chad Gable. Gunther को वर्ल्ड हेवीवेट टाइटल अपॉर्चुनिटी मिली है और वो हमें देखने को भी नहीं मिली है। शर्म की बात है ये, मेरे को तो लगता है बहुत ही ज़्यादा शर्म की बात है कि Gunther world heavyweight title opportunity में लेकिन देखने को नहीं मिला। बट अल्टीमेटली लाइव इवेंट का मतलब भी यही होता है, हम मिस तो करेंगे ही ऑब्वियसली। उसी के साथ साथ मेरे को फनी चीज़ पता है क्या लगी, wwe ने जिस जो लिस्ट निकाली rey mysterio को जिस जिसने अब तक धोखा दिया है, एडी गरेरो ने 2005 में, चावो गरेरो ने 2006 में, विकी गरेरो ने 2006 में, बटीस्टा ने 2009 में, डोमिनिक मिस्टीरियो ने 2022 में, संतोस एस्कोबार ने 2023 में और कार्लिटो ने 2024 में। इससे हमें क्या पता चलता है दोस्तों? नहीं नहीं, इससे हमें यह पता चलता है कि मैक्सिकन के मसालों में कुछ तो है कि भाई धोखाधड़ी भरी हुई है। भाई देखोगे तीन तीन छः सात, सात में से छः बंदे जो थे वो मैक्सिकन थे, बटीस्टा को छोड़ के। बटीस्टा तो अपना यूएस का है, वॉशिंगटन डीसी से, ये बाकी छह रह गए मैक्सिकन। इन्होंने दे दिए धोखे rey mysterio को। अब rey mysterio के अगेंस्ट राइवलरी अगर तुम कर रहे हो और तुम मैक्सिकन हो तो चांसेस है एक ना एक दिन तुम धोखा देने ही वाले हो। तो बड़ा बुरा लगा rey mysterio के लिए भी, जब अपना ही बेटा धोखा दे रहा है तो फिर बाकी से क्या उम्मीद रखें। Anyways, Cody Rhodes and Roman Reigns. भाई cody rhodes ने रिसेंटली क्या बोला पता है? cody rhodes ने बोला कि अगर Roman Reigns was the greatest thing था जो कि wwe ने अब तक देखा था, तो मैं उसको कंप्लीटली ओवरशैडो करना चाहता हूं, यानी कि जो भी roman reigns था मैं उससे बड़ा बनना चाहता हूं। And I mean that with the utmost respect. मतलब ऐसा कोई उन्होंने उसमें नहीं कहा कि बेइज्जती करते हुए, उन्होंने कहा रिस्पेक्ट की फॉर्म में कि हाँ मेरा एम है कि उससे बड़ा बनना है, उससे बड़ा बन के दिखाऊंगा मैं। अच्छा ठीक है, बहुत अच्छी बात करी Cody Rhodes, I appreciate that. Like एक टैलेंट को ऐसा होना भी चाहिए, अगर ऐसा कंपटीशन वाली फील नहीं आएगी तो फिर क्या फायदा है। But with the utmost respect मैं ये कहना चाहता हूँ कि नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा यार। मतलब बुरा मत मानना, बट दिखता है भाई, हर बंदा नहीं बना होता roman reigns बनने के लिए, तो ये चीज़ ही गलत है आपकी। अब अब बनना ही गलत चाह रहे हो आप, cody rhodes बनना ही नहीं चाह रहे, बनना ही roman reigns को परछाई देना चाह रहे हो, तो फिर वो तो नहीं हो पाएगा ना। आप कह रहे हो कि आपको John Cena और स्टोन कोल्ड जैसा प्रॉफिटेबल गाय बनना है wwe के लिए, पॉसिबल है, पॉसिबल है, बट roman reigns का जो वो रन था ना, वो मुझे लगता है अगले सौ साल के अंदर कोई कर दे टच तो बहुत बड़ी बात होगी। टिफनी स्ट्रैटन का रिसेंटली बर्थडे था एक मई को, और टिफनी स्ट्रैटन के बारे में मैंने बस इसीलिए उठाया because मेरे को ये बताना था कि यार टिफनी स्ट्रैटन का बंदा है यार Ludwig Kaiser, यार मैं पता ही नहीं था। अब अब जितने भी टिफनी स्ट्रैटन के सिम्स होंगे, अब वो जो Ludwig Kaiser को जिस नजर से देखेंगे कहेंगे gunther भाई बजा दे इसमें, भाई तूने विंची को क्यों बजाया, तू काइजर को बजाया यार, टिफनी स्ट्रैटन पटा रखी है भाई। और इतनी फनी स्टोरी है because stone paper scissor के थ्रू इन्होंने डेट पे लेना, ले जाना शुरू किया था कि स्टोन पेपर सीजर खेलते जो भी हारेगा वो दूसरे बंदे को डेट पे ले जाएगा। I am like what, इतना इजी होता है क्या? <laughs> एनीवेज wwe draft इनका वो करने वाले हैं कि wwe draft के लिए और भी शेकअप्स हो सकते हैं स्मैकडाउन के अंदर, ट्रेड्स हो सकते हैं, यानी कि इसके बदले कुछ, इसके बदले कुछ, यानी कि एक दो शेकअप हमें देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा wwe अपेरेंटली हैप्पी है ड्राफ्ट से, जो कि हम लोग नहीं है, बिकॉज हम लोगों ने बहुत ज़्यादा शेकअप एक्सपेक्ट किया था, जो कि हमारी भी गलती है। देखा जाए तो गलत बात नहीं है। अबे यार ड्राफ्ट का मतलब ये थोड़ी है कि श-, मतलब चेंज ही होनी है ब्रांड। हो सकता है, हो सकता है, इट इज़ लाइक यार मान लो मुंबई इंडियंस है, ठीक है, रोहित शर्मा से खुश है, तो भाई वो नहीं करेगी ना चेंज, वो रखेगी अपनी टीम में। तो ऐसा रॉ स्मैकडाउन में भी तो हो सकता है। हम यही क्यों सोच के चल रहे थे कि भाई शेकअप हो गई, चेंज होंगे ही होंगे। हो सकता है रॉ खुश है भाई अपने सुपरस्टार से तो ज़्यादा चेंज ना करें, स्मैकडाउन खुश है, अब ये लोग खुश है तो भाई ठीक है, तुम खुश रहो, क्योंकि तुम खुश रहोगे तो शायद हमें अच्छी स्टोरी लाइंस देखने को मिलेगी। That's what we want. Drew McIntyre ने रिसेंटली पैट मैकेफी के इंटरव्यू उसमें गए थे शो में, और पैट मैकेफी के इंटरव्यू में उन्होंने बोल दिया, मतलब यही चीज़ है कि भाई मैं किसी का भी ऐसे सुन के नहीं लूँगा, और ये भी बोल दिया कि भाई ट्रोल व्रोल तो ठीक है, अगर मैं शादीशुदा ना होता था तो तुम्हारी लड़की भी उठा लेता, मतलब तुम्हारी गर्लफ्रेंड भी उठा लेता। सीएम पंक के लिए कहा गया, लेकिन बाद में क्लैरिफाई किया गया, ड्रू मैकिंटायर ने बोला it's a general, general statement, not specific, सिर्फ सीएम पंक के लिए नहीं था, जनरल था। अगर आप कोई भी हो मेरे दुश्मन में, मेरे रडार में हो, तो मैं ऐसा करूंगा। Even when comes to Punk there is some lines you don't cross. So I am like okay ठीक है, ये काफ़ी अच्छा कवर करने की कोशिश करे ड्रू मैकिंटायर ने, बट मेरे को लगता है अब तो, अब तो छेड़ दिया भाई विवाद, अब तो विवाद होके ही रहेगा। विवाद करने के लिए एक और बंदा अपेरेंटली हमें देखने को मिल सकता है जो कि कभी दिखेगा भी नहीं, and that is John Cena. John Cena की रिसेंटली फोटो आती है फ्रांस से, और फ्रांस, अरे दो दिन बाद तो फ्रांस यार बैकलैश है यार, ये वही चीज़ होने वाली है। लास्ट टाइम जो लंदन में हुआ था ना मनी इन द बैंक, और उसमें जॉन सीना की स्पेशल, अ, एंट्रेंस देखने को मिली थी। मुझे लग रहा है फ्रांस में जाके भी जॉन सीना यही करने वाला है। सो ये expect John Cena to be there. और भाई क्या हो रहा है, रेसलमेनिया में भी जॉन सीना, अब फ्रांस में भी जॉन सीना, बढ़िया है यार। <laughs> The guy you can not see, अब तो ऐसा लग रहा है भाई the guy you can not advertise but still you can see, अजीब ही हो रहा है यार। सो ये ओवरऑल भाई मैं, मैं सही में बता रहा हूँ, मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी हुई जिमी स्मिथ के उस इंटरव्यू से। यूजुअली जिमी स्मिथ को ये बोलने की जरूरत नहीं थी, बट द फैक्ट उसने बोला वो बताता है। म-, मतलब सोच रहे हो आप, एक बंदे को सोचो, हो सकता था जिमी स्मिथ को बोलने की जरूरत ही ना पड़ती, बट सोचो Ronda Rousey कितनी बड़ी बिच, बिच रही होगी कि जिमी स्मिथ को बोलना पड़ा कि नहीं भाई मैं, मैं बिना प्रवोक के भी बोलूंगा यार, ये सच सामने आना चाहिए। इतना जब वो गू हग रही है ना, उसको, उसको पता चल-, लोगों को पता चलना चाहिए कि वो क्या चीज़ है। सो यार थैंक यू जिमी भाई, हमें, हमें रास्ता दिखाने के लिए। एनीवेज कमेंट्स में आप लिखकर बताना अपने थॉट्स रिगार्डिंग cody rhodes कि यार cody rhodes बनेगा roman reigns को ओवरशैडो कर देगा। कमेंट्स में लिखना, और आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो।
Wrestling fan, हाँ, ट्राइबल चीफ मेरी जान, बब वीडियो सच लगे तो सब्सक्राइब करके मान। और ये कोई तो बंदा यार है, एजे भी पुराना प्यार है, और से है बड़ा पंगा करता मैं टोनी को नंगा। 3dxchetan, आपका wrestling fan, 3dxchetan.
3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan, आपका wrestling friend. 3dxchetan.